हेलो एवरीवन, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे RBI की Monetary Policy Committee की मीटिंग होने वाली 8 October को, जो कि हर दो महीने में एक बार होती है और इसके अंदर टोटल छः मेंबर होते हैं, तीन तीन गवर्नमेंट की तरफ से, तीन जो है RBI की तरफ से होंगे। इसमें बेसिकली Interest Rate को लेकर डिसाइड किया जाएगा क्या ब्याज की दरें बढ़ाई जाए, और इसमें बेंचमार्क Interest Rate जैसे repo रेट और reverse repo रेट को लेकर डिसीजन लिया जाएगा। इसी चीज़ को लेकर ये आर्टिकल एक्सप्लेन करता है कि पांच रीज़न कौन से जिसकी वजह से Interest Rate बढ़ाई जानी चाहिए और पांच रीज़न ऐसे जिसकी वजह से Interest Rate नहीं बढ़ाए जाना चाहिए। यानी बोल सकते हैं एनालिटिकल टाइप में ये एक्सप्लेनेशन है। देखिए यहाँ पर दो, दो चीज़ें क्लियर है। पहली बात, RBI बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इन्फ्लेशन कंट्रोल करने में, लेकिन अकेला नहीं करता, इन सरकार का भी एक इंपॉर्टेंट रोल। दूसरा, RBI में जो ये दो Interest Rate आप देखेंगे बैंकिंग सेक्टर में, repo रेट और reverse repo rate. Repo rate क्या होता है? Repo रेट का मतलब होता है जब सेंट्रल बैंक यानी RBI जो कमर्शियल, जो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक है जैसे एसबीआई को लोन देगा तब repo रेट उसके लिए देनी पड़ेगी, क्योंकि लॉन्ग टर्म में होगा। ऐसे ना, इसमें अलग अलग आपको टर्म्स देखने को मिलेगी। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो डिपेंड करता है आप किस तरह का लोन ले रहे हैं। Reverse repo रेट क्या होता है? जब मार्केट के अंदर बैंक के पास ज़्यादा पैसा हो जाता है तो RBI में जमा करवा देते हैं और वो जो Interest Rate मिलेगा उनको उस, उसको बोलेंगे reverse repo रेट। ठीक, repo रेट का मतलब होता है रीपर्चेजिंग, कंपलसरी है कि वो वापस आपको लेनी पड़ेगी। इसी चीज़ को लेकर इस वीक यानी 8 October 2021 को जो मीटिंग होगी Monetary Policy Committee की, उसके अंदर क्या RBI इंक्रीज करेगा नहीं करेगा, उसी चीज़ को लेकर ये एनालिसिस करता है। सबसे पहले आप देखेंगे एक वर्ड मेंशन किया कि RBI एक तरीके से अनएनिवेबल सिचुएशन के अंदर है, या आप डायलेमा में बोल सकते हैं, कंफ्यूजन की सिचुएशन में है, क्योंकि दोनों ही उसके एक तरीके से सामने ऑप्शन है, इंक्रीज भी कर सकता है और इंक्रीज नहीं भी कर सकता है। दोनों का एनालिसिस किया है। पहली बात, अगर आप देखेंगे भारत के अंदर इन्फ्लेशन के अंदर थोड़ा सा कंट्रोल आया। डोमेस्टिक इकोनॉमी के अंदर देखेंगे इन्फ्लेशन मतलब महंगाई, मुद्रास्फीति आप बोल सकते हैं, या प्राइस राइज जो होता है। सेंट्रल बैंक की मेन पर्पज़ क्या है, एक, एक इंपॉर्टेंट रोल करता है कंट्रोल में, लेकिन अकेला नहीं करता, बहुत सारे फैक्टर डिपेंड करते हैं इन्फ्लेशन को लेकर या महंगाई को लेकर। तो इसी महीने जो ये मीटिंग होगी 8 October को, इसी को लेकर डिटेल में एक्सप्लेनेशन किया गया। अगर आप RBI में देखेंगे इन्फ्लेशन और कंट्रोल को लेकर 4% की एक लीगल लिमिट लगा, लगाई गई है कि 4% जो है मिनिमम 4 से लेकर 6% अपर टॉलरेंस लिमिट होगी। इसके अलावा इसके ऊपर बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती है, जीडीपी ग्रोथ रेट क्या होगी, कंज्यूमर्स को किस तरीके से इन्फ्लेशन का सामना करना पड़ेगा, वो सारी चीज़ें हैं। तो RBI के सामने ऑप्शन दोनों हैं और दोनों चीज़ों को यहाँ पर एनालिसिस किया गया। सबसे पहले अगर आप देखेंगे एक एग्जांपल हम लोग लेते हैं, जैसे केंद्र सरकार या राज्य सरकारों ने पेट्रोल और डीजल पर टैक्सेस जो इम्पोज करे, हाई टैक्सेस लगा दिए, जिसका रिजल्ट आप देख रहे हैं कि 100 प्लस जो है वो फ्यूल प्राइसेस आपको देखने को मिलता है। हाई फ्यूल प्राइसेस तो है ही, इसके अलावा इसका अब इनडायरेक्ट क्या असर होगा, जैसे आपने कोई एक तरीके से फ्रूट खरीदना है या वेजिटेबल खरीदना है और वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जब ऐड होकर आएगी, एक तो महंगाई होगी, दूसरा फ्यूल के प्राइस इंक्रीज हो गए, दूसरा ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट इंक्रीज होगी, और तीसरा इसका सीधा असर पड़ेगा कि कंज्यूमर जो है आपको एज ए कंज्यूमर उसको महंगी चीज़ें खरीदनी पड़ेगी। यानी फ्यूल प्राइसेस का इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा असर होता है इन्फ्लेशन को लेकर। अगर ये एक लिमिट से ज़्यादा होता तो इन्फ्लेशन या महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ेगी, ये बड़ा कंसर्न है। दूसरा, RBI सरकार से ये नहीं कह सकता कि भाई आप टैक्स कम करिए पेट्रोलियम प्रोडक्ट को, राइट। इसके अलावा ना वो डिक्टेट कर सकता है गवर्नमेंट को क्या बोरो करना है क्या बोरो नहीं कर सकता। इन्फ्ले जो Monetary Policies है उसको लेकर या फाइनेंशियल पॉलिसीज़ को लेकर सजेशन दे सकता है जब सरकार उसको लेकर मांगे। इवन RBI जो है ज़्यादा मनी प्रिंट नहीं कर सकता। अगर पैसा ज़्यादा छाप दिया तो इसका मतलब क्या होगा, इन्फ्लेशन और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। अगर सरकार ने बोला कि हमें एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू के बीच में गैप कवर करना है तो उस कॉन्टेक्स्ट में अगर एक्स्ट्रा पैसा छापा तो ये और ज़्यादा इन्फ्लेशन करेगा, क्योंकि अगर पैसा बहुत ज़्यादा छापा तो उसकी वैल्यू जो है वो कम होगी, वैल्यू कम होगी तो हमें जो पहले से हम लोग इंपोर्ट करते हैं, जैसे फ्यूल इंपोर्ट करते हैं, राइट, उसमें हमारे करेंसी की वैल्यू कम होगी तो हमें और ज़्यादा ही कॉस्टली पड़ेगा। इसके अलावा ये ह्यूज इन्फ्लेशन क्रिएट कर सकता है, क्योंकि एक तो महंगी चीज़ें, लोगों के पास पैसा होगा और पैसा होगा तो बहुत ज़्यादा कंज्यूम करना शुरू करेंगे और एक तरीके से शॉर्टेज होगी चीज़ों की। चीज़ें महंगी कब होती है, मान लेते हैं कि एक, एक कोई आइटम है उसको खरीदने वाले पाँच है, अब क्या होगा उसमें प्राइस राइज होगी तभी है ना, जिसके पास ज़्यादा पैसे होंगे वो खरीद लेगा। तो उसकी वजह से भी अगर चीज़ें डिमांड एंड सप्लाई का जो रूल होता है इकोनॉमी में, उसकी वजह से भी यहाँ पर आपको असर देखने को मिलेगा। तो सिस्टम में इन्फ्लेशन ना आए इसके लिए ज़रूरी कि बैलेंस करता है RBI कि इतनी पैसा ना छापे जिसकी वजह से इन्फ्लेशन हो या भारत की करेंसी की जो वैल्यू है वो डिग्रेड हो जाए, राइट। इनके अलावा RBI का कुछ ऐसी चीज़ों पर बिल्कुल कंट्रोल नहीं है, जैसे अनसीजनल रेन हुई सितंबर महीने में आप देखेंगे बिना मौसम की जिसको बारिश बोलते हैं, ज़रूरत नहीं थी कई जगह, इसकी वजह से फसल जो है ख़राब हुई, फूड आर्टिकल जो है ख़राब हुए। अब क्या होगा कि कमी होगी तो जो है महंगाई बढ़ेगी, यानी डिमांड एंड सप्लाई का जो रूल काम करता है वो इसीलिए करता है कि अगर सप्लाई में डिस्टर्बेंस होता है तो डिमांड जो है वो इंक्रीज हो जाएगी, और डिमांड जब इंक्रीज हो जाएगी, सप्लाई शॉर्टेज है तो प्राइस महंगे हो जाएंगे, राइट। इसी चीज़ को लेकर जैसे कुछ और एग्जाम्पल किए गए इंटरनेशनल फैक्टर में, जैसे फ्यूल के प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं। रिसेंटली हमने देखा कि 80 पर बैरल मार्क जो है वो फ्यूल के प्राइस हुए इंटरनेशनल मार्केट के अंदर। तीन साल में पहली बार इस तरह की। RBI का कोई कंट्रोल नहीं, RBI ओपेक कंट्री को ये नहीं जाके बोल सकता कि भाई आप फ्यूल के प्राइस कम करिए, बैरल पर बैरल जो इसके प्राइस कम करिए, ये नहीं बोल सकता, राइट। तो RBI के सामने बहुत ही सीमित ऑप्शन है इस पूरे चीज़ को लेकर। इनके अलावा यूनाइटेड स्टेट का फेडरल रिजर्व यानी यूएस का जो सेंट्रल बैंक है, उन्होंने अभी एक इस बारे में डिसीजन ले सकता है कि वो फेड एक तरीके से Interest Rate को बढ़ा दे। अगर फेडरल रेट या फेड फेडरल रिजर्व ने अपने वहाँ पर इंटरेस्ट रेट बढ़ाई, तो इसका मतलब क्या होगा, यूएस एक ऐसा प्लेस हो जाएगा जो इन्वेस्टर के लिए अट्रैक्शन होगा और भारत जैसी कंट्री से ये इन्वेस्टर अब चले जाएंगे यूएस के अंदर। उस कॉन्टेक्स्ट में क्या होगा, हमारे करेंसी की value as compare to dollar वो कम हो जाएगी और इसका सीधा सीधा असर होगा क्योंकि भारत बहुत सारी चीज़ें इंपोर्ट करता है, क्रूड ऑयल वो और ज़्यादा महंगी हो जाएंगी, ठीक है। इसी तरीके से RBI को पॉलिसी चेंज करनी चाहिए मॉनेटरी को लेकर या नहीं करनी चाहिए, पांच पांच रीजंस को लेकर इन्होंने एनालिसिस किए। सबसे पहले बताया गया कि अभी RBI को क्यों मेंटेन करना चाहिए स्टेटस क्यू, यानी जो सिचुएशन है, जो पॉलिसी फॉलो कर रहा है सेम उसी को जो है वो रखे। इसके पीछे वजह बताई गई, पांच रीजन बताए गए। सबसे पहले यहाँ पर बताया गया कि Monetary Policy Committee के जो मीटिंग है उसके अंदर ये इंश्योर किया जाए कि पिछले कुछ महीनों के अगर आप रिटेल इन्फ्लेशन को देखेंगे, हेडलाइन रिटेल इन्फ्लेशन को, वो लोअर लेवल पर है अगर अगस्त महीने से कंपेयर करेंगे, यानी पिछले दो महीने में रिटेल इन्फ्लेशन के अंदर कमी आई है, इसलिए इसको इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज़ करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसी तरीके से कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन हो, ये कंटिन्यू जो है थर्ड कंस्ट्रक्टिव मंथ में कम आपको देखने को मिलेगी। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे दूसरे इंडिकेटर में भी ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि इन्फ्लेशन का जो लेवल है पिछले कुछ महीनों में कम हुआ तो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ क्योंकि सीपीआई बहुत इंपॉर्टेंट होता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स एक इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है RBI के लिए इन्फ्लेशन रेट को या इंटरेस्ट रेट को एनालिसिस करने में, डिसाइड करने को लेकर। दूसरा ये बोला जा रहा है कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे इन्फ्लेशन का जो नेचर है, अगर आप मान लेते हैं कि फूड इन्फ्लेशन देखने को भी मिले तो आने वाले कुछ महीने में ये पॉसिबिलिटी है कि ये ट्रेंड सेम जो है वो कंटिन्यू रहने वाला है। तो ये आइडिया लगाया जा रहा है, तो इसको लेकर ये बोला जा रहा है कि भाई आपको इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाने चाहिए। इसी तरीके से फूड इन्फ्लेशन के बारे में बोला गया कि फूड इन्फ्लेशन तो कम हो रही है पिछले तीन महीनों में, जैसे आ, मई के अंदर 5.2 परसेंट थी, अगस्त महीने में 3.8 परसेंट है। तो ये कुछ इंडिकेटर बताए गए कि आपको जो है इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा सॉरी थर्ड पॉइंट बोलता है, अगर आप देखेंगे इन्फ्लेशन के ही मामले में अगर आप एनालिसिस करेंगे तो एवरेज जो लेवल है फोर परसेंट का वो तो नहीं है, बट आने वाले मंथ्स में ये अगर इन डेटा के बेसिस पर एनालिसिस करेंगे, चाहे वो सीपीआई हो, फूड इन्फ्लेशन हो, कि आने वाले महीने में मॉडरेट पॉसिबिलिटी है कि मॉडरेट इंटरेस्ट रेट रहने की संभावना है। एक और फैक्टर आता है कि RBI के ऊपर जो है वो इंटरेस्ट रेट न बढ़ाने को लेकर एक प्रेशर भी है, क्योंकि कई सारे इंडिकेटर ये बोलते हैं, कई सारे एनालिस्ट ये बोलते हैं कि फिस्कल डेफिसिट जो है उस उसमें गैप जो कम है, यानी भारत सरकार का जो फिस्कल डेफिसिट है, फिस्कल डेफिसिट या राजकोषीय घाटा क्या होता है, बेसिकली एक गैप होता है। मान लेते हैं कि आप सौ रुपये कमाते हैं और सौ रुपये आपकी इनकम है और आप खर्च कर रहे हैं एक सौ पाँच रुपये, तो पाँच रुपये जो एक्स्ट्रा है वो आप कहीं से लोन लेंगे तो पाँच रुपये क्या होगा, डेफिसिट में आ जाएगा, आपके कर्ज के अंदर आ जाएगा। कई तरह के डेफिसिट होते हैं, रेवेन्यू डेफिसिट हो गया, फिस्कल डेफिसिट, प्राइमरी डेफिसिट, इस तरह के डेफिसिट या घाटों के बारे में ज़रूर हमें पता होना चाहिए। This is very important for economic perspective. Fiscal deficit का सिंपल सा मतलब है कि हमारी कमाई तो है सौ रुपये, खर्च कर रहे हैं एक सौ पाँच, एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ, तो पाँच रुपये क्या होगा, हमने लोन लिया, पाँच रुपये हम घाटे में चले गए, राइट। तो ये होगा डेफिसिट, यानी इनकम से ज़्यादा अगर एक्सपेंडिचर आप कर रहे हैं। इसके अलावा ये रीज़न बताया गया कि ये कम है कि जो फाइनेंशियल ईयर के अंदर एस्टिमेट किया गया था कि 2021 से 22 में जो इतना रहने वाला उससे कम है, इसलिए RBI को इंक्रीज़ नहीं करना चाहिए। यहाँ पर बताया भी गया कि फिस्कल डेफिसिट क्या होता है, जैसे टोटल रिसिप्ट आपकी उन्नीस हज़ार सात सौ चौंसठ है, टोटल एक्सपेंडिचर आपने कर दिया thirty four thousand eight hundred thirty two, तो इसमें से ये माइनस करेंगे तो पंद्रह हज़ार अड़सठ रुपये, ये अमाउंट ऐसे ही आप आइडिया लगा सकते हैं। ये होगा आपकी टोटल कमाई रेवेन्यू टैक्स या नॉन टैक्स से। दूसरा फिस्कल डेफिसिट जो टोटल एक्सपेंडिचर आपका इतना है और उसका फिस्कल डेफिसिट ये होगा। देखिए रेवेन्यू डेफिसिट और फिस्कल डेफिसिट में एक डिफरेंस है। रेवेन्यू में टैक्स और नॉन टैक्स आते हैं, कैपिटल रिसिप्ट यानी यानी एक तरीके से टैक्सेशन के थ्रू या रेवेन्यू जो है टैक्सेशन या डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के थ्रू जो इनकम होती है वो रेवेन्यूज़ के अंदर काउंट होगा, और उसमें जो एस्टिमेट किया जाता है उससे अगर कम है तो वो रेवेन्यू डेफिसिट माना जाता है, राइट। तो ये कुछ इसमें बताया गया। इसके अलावा एक और पॉइंट इन्होंने मेंशन किया गया कि सॉरी इससे पहले इसी का एक पॉइंट है, हालांकि इस चीज़ को लेकर डिबेट है कि भारत सरकार का जो फिस्कल डेफिसिट है वो इतना कम क्यों है, या एक जो फाइनेंशियल ईयर में एस्टिमेट किया गया था उससे कम क्यों है। दो इसमें चीज़ें मानी जाती है कि एक तो भारत में एक तो खर्च कम करा है, या फिर दूसरा हो सकता है कि भारत ने या तो सरकार का रेवेन्यू ज़्यादा हो रहा है या फिर सरकार जो है कम खर्च कर रही है। दो ही ऑप्शन हो सकते हैं फिस्कल डेफिसिट को कम करने के लिए। इसके अलावा इंडिया का जो बिजनेस रिजम्पशन इंडेक्स है वो इंडिकेट करता है कि इंडियन इकोनॉमी जो रिकवर कर रही है। यहाँ पर आप देखेंगे ये इंडिकेशन शो करता है ये मंथ्स में, तो सितंबर 26 ये कुछ कुछ दिनों के बाद रिव्यू करते रहते हैं, तो 105 तो इसमें पॉजिटिव ट्रेंड ये शो करता है। नोमुरा का इंडिया बिजनेस रिजम्पशन इंडेक्स जो है वो ये डिस्कस करता है। अब बात करेंगे क्यों RBI को इंक्रीज़ करना चाहिए इंटरेस्ट रेट या बेंचमार्क रेट को, उसके बारे में बताया गया। पहली बात, हेडलाइन रिटेल इन्फ्लेशन जो है और फूड इन्फ्लेशन दोनों मॉडरेटेड लेवल पर है। कोर इन्फ्लेशन जो है वो भी कहीं ना कहीं खासकर फूड एंड फ्यूल को अगर आप इंक्लूड कर लेंगे, ये कंटिन्यू हाई रही है। अभी भी आप देखेंगे चाहे वो फ्यूल हो या फूड इन्फ्लेशन हो, महंगाई अभी भी देखने को मिलती है और इसमें जो ट्रेंड है वो काफ़ी वोलेटाइल रहा है, यानी एक कभी अप्स कभी डाउन देखने को मिलते हैं। इसलिए RBI को बढ़ानी चाहिए क्या interest rate. इसके अलावा इसमें जो वर्ड्स यूज़ होते हैं कई बार, जैसे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन क्या है, कोर इन्फ्लेशन क्या है, हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या है, इनके बारे में ज़रूर आप देखेंगे। ये जो दो वर्ड यूज़ किए गए हैं, हेडलाइन रिटेल इन्फ्लेशन और कोर इन्फ्लेशन, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बेसिस पर है, इनके बारे में देखें। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो या होलसेल प्राइस इंडेक्स हो, ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट टर्म है, क्योंकि सारी टर्म्स के बारे में एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मेन मेन जो क्रक्स है हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इसके बाद सेकंड ये बताया जा रहा है कि भारत में RBI को क्यों बढ़ाना चाहिए इंटरेस्ट रेट को। सरकार लगातार ये बोल रही है कि हम लोग वी से रिकवरी कर रहे हैं। कुछ डेटा भी आया जैसे index of index index of eight core industry या इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जो उसके अंदर बताया गया कि अगस्त में हमारा जो इंप्रूवमेंट है वो 11.6% ही ग्रोथ रेट देखने को मिली। इसी तरीके से आईएचएस का जो market India manufacturing purchasing manager index है उसके अंदर भी इंप्रूवमेंट देखने को मिली एज कंपेयर टू अगस्त। ठीक है, ये 52.3 से 53.7 हुआ। इसके अलावा दूसरे डेटा को अगर आप देखेंगे, जैसे यहाँ पर एना एनारॉक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट का डेटा ये शो करता है कि हाउस होल्डिंग हाउसिंग सेल्स के अंदर भी टू फोल्ड की जंप देखने को मिली। कोविड नाइन्टीन के मामले में वैक्सीनेशन तेज़ी से बढ़ रहा है, थर्ड वेव की पॉसिबिलिटी कम है, इसलिए ज़रूरी क्या है कि इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दो, राइट। इसके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि फ्यूल जो प्राइसेज है इंटरनेशनल लेवल पर अभी उम्मीद की जा रही है कि 80 से 90 और 90 से 100 भी हो सकता है। इसका मतलब क्या होगा कि 1 जनवरी 2022 को मिनिमम आपको जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट मिलेंगे वो 125 130 रुपये प्राइस होगा, ये ये एस्टिमेट किया गया। दूसरा ये बताता है कि कोर इन्फ्लेशन नॉन फ्यूल का भी एक तरीके से अभी भी हाई है, इसलिए इंटरेस्ट रेट को बढ़ाना ज़रूरी है। और फोर्थ रीज़न बताया गया, यूएस ने सिग्नल दे दिया कि हो सकता है कि वो इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दे, फेडरल रिजर्व बैंक जो है वो एक तरीके से ब्याज दरों को इंक्रीज़ कर दे, तो उसको मैच करने के लिए RBI को इंटरेस्ट रेट बढ़ानी पड़ेगी ताकि ग्लोबल इन्वेस्टर को अट्रैक्ट किया जा सके। एक और जो लास्ट इंडिकेटर करता है कि फिस्कल डेफिसिट की जो कमी बताई जा रही है कि ये सरकार का राजकोषीय घाटा हुआ है या उसमें कमी आई है, वो एक्चुअल में क्या कमी है या ये रेवेन्यू शॉर्टफॉल है या एक्सपेंडिचर ही नहीं कर रहे आप, खर्च ही नहीं कर रही सरकार, या एक तरीके से रेवेन्यू में कमी है, किसकी वजह से ये है, इसके बारे में क्लैरिफिकेशन नहीं अभी भी है। तो इसलिए अब जो है वो एक तरीके से दो ऑप्शन RBI के पास है, पाँच पॉइंट बताए गए कि इसकी वजह से इंक्रीज़ करनी चाहिए, इसकी वजह से इंक्रीज़ नहीं करनी चाहिए, राइट। इसके अलावा RBI को अब क्या करना चाहिए, ये सवाल RBI के सामने भी होगा और डेफिनेटली एक टिपिकल से या बोल सकते हैं कि एक ऐसी डायलेमा की सिचुएशन होगी RBI के सामने भी। लेकिन RBI में क्योंकि स्पेशलिस्ट है इकोनॉमिस्ट इकोनॉमी के, वो जो भी डिसीजन लेंगे वो कंट्री के हित में होगा। इसके अलावा 2022 में पाँच स्टेट में इलेक्शन होने वाले हैं, सरकार इसको लेकर क्या सोच रही है ये भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखा गया कि इलेक्शन के टाइम पर जनरली प्राइस हाइज, राइज नहीं किए जाते या उसमें इंक्रीमेंट नहीं देखने को मिलता। इसके पीछे भी एक बड़ा रीजन है। तो इसमें सरकार फिलहाल ये बोल रही है करंट इन्फ्लेशन को अगर हम देखेंगे, फ्यूल पर इतना प्राइस टैक्स लगाया गया कि सरकार के पास अच्छा खासा पैसा है, तो सरकार इसके बारे में बहुत ज़्यादा रिलाई नहीं कर रही है RBI पर कि जो RBI करना है वो करे। लेकिन आ, क्योंकि सरकार के पास टैक्सेशन को लेकर इश्यूज है, पैसा है, तो करंट इन्फ्लेशन को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित यहाँ पर सरकार नहीं है। ठीक है, तो ये था इस वीडियो का एंड। और देखो दो तीन चीज़ें हैं, बहुत सारा लंबा ये टॉपिक है वैसे तो, इसमें इंटरेस्ट रेट के बढ़ाने के क्या फ़ायदे होते हैं, घटाने के क्या फ़ायदे होते हैं, वो एक डिबेटेबल पूरा लंबा टॉपिक हो जाएगा, वो आधा घंटा हो जाएगा, वो नहीं करना हमें। शॉर्ट में मेन चीज़ें क्या क्रक्स को समझना है कि क्या इश्यूज़ है रिसेंट में और क्या इसका रिलेवेंसी है, राइट। तो ये था इस वीडियो का एंड। थैंक यू ऑल, जय हिंद।